एक दिलजस्प वाक्या सामने आया है जरह सोचिए आपका भी हवाई यात्रा करें और आपका दोस्त या जानने वाला उस हवाई जहाज को चला रहा हो तो आपको कैसा लगेगा जी हाँ तमिल नादू के दियम के सामसद दया निदी मारन के साथ भी ऐसा ही हुआ दिल्ली से चन्नाई जाने के दोरान उनके यात्रा तम यादगार साबित हुआ जब उनके मुलकात अपने साथी से हुआ सामसद मारन ने इस यात्रा का जिक्र ट्वीटर के जरिय विस्तार से किया है आपको बता दें कि जब दया निदीब फ्लाइट की अगली सीट पर बैठे तो पाइलेट की पोसाक में एक वेक्ति ने उनसे बात की और कहा तो आप भी इस फ्लाइट में सफर कर रहे हैं सामसद मारन पहली बार में नहीं पहचान पाए लेकिन बाद में ये जान का चौक गए कि पाइलेट और कोई नहीं संसद में उनके साथ ही बिहार से भाजापपा के सामसद राजीव परताब रूडी हैं आपको बता दें कि द्रमुक सांसत ने अपने इस यात्रा का जिक्र ट्वीटर पर किया उन्होंने इस यात्रा के बारे में आगे जिक्र करते हुए लिखा कि चेहरे पर मास्क लगा होनी के कारण मैं उन्हें पहचान नहीं पा रहा था लेकिन जब वो आवाज मेरे कानों म पर गई तो मैं समझ पा रहा था कि ये किसी अपने की पहचानी हुई आवाज है मुझे हैरान देख पाइलेट भी मुस्करा रहे थे उनकी आखों में ये देख पा रहा था लेकिन जल्द ही समझ गया कि ये पाइलेट कोई और नहीं बलकि मेरे मित्र पूर केंद्री मंत्र राजियू परताव रोडी हैं कभी कभी जीवन में ऐसा हो जाता है कि उम्मीद से परे कोई घटना ऐसी हो जाती है जो हमारे जहन में बरसो तक रहती है